नमस्कार दोस्तों आपका बहुत दोस्तों आज आपको यूडियो देखना बहुत ही ज़रूर है क्योंकि आज कुड़ में आपको ऐसे थ्री प्लगिन बताऊंगा अगर आप करनेटली इस प्लगिन को यूज करें तो आपकी वेबसेट डेफिनिटली यहाँ पे 101% हैक हो सकत यहाँ चैनली है तो यहाँ पे एक बड़ी वेबसेट के रिपोर्ट के मुतबीक जो ऐसे करने Sé 3 प्लगिन जो पाएगये इस प्लगिन की मद्द से कोई भी hecker आपकी वेबसेट को आसानी से हेएक कर सकता है तो आप किस तरह से बईच के रएपको क्या करना है इसके बारे ह यहां पर बात करने वाले यह सब पूछ जाने के लिए वीडियो देखते रहे हैं तो यहां पर देखे सबसे पहले हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको प्लगिन की लिश्ट देता हूँ कि आपको कौन कौन से plugin को अभी immediately आपको आपकी website में से delete करना है तो इसमें सबसे पहले यहाँ पे plugin है इस plugin का नाम में duplicate paste and post तो देखिए में भी आप इस plugin का use करते होगे तो यहाँ पे नीशे देख सकते हैं यहाँ पे plugin को wordpress.org में से recently इसे remove कर दिया गया है क्योंकि यह ऐसा plugin है जो hacker को एक door upload करता था इसकी मद्द से आसाने से कोई भी hacker आपकी website में आके कुछ भी कर सकता था इसका बद दूसरा plugin है वह इस plugin का नाम यहाँ पे है nofollow or external link तो इस plugin को भी यहाँ पे recently यानि कि 19 December को इससे remove कर दिया गया है wordpress.org में से तो यह भी एक ऐसा plugin था जो hacker को एक door upload करता था इसकी मद्द से आसने से आपकी wordpress की व्याफेट पे SQL injection की मद्द से आपकी व्याफेट को hack कर सकता है किसी भी hacker इसका बद तीसरा plugin है तो देखिए इसका plugin का नाम है यहाँ पे जो भी no external link तो एक ऐसा plugin है इस plugin भी यहाँ पे जो यह plugin जो hacker को यहाँ पे door upload करता था यानकि एक backend रास्ता इसके मद्द से आपकी व्याफेट पे कोई भी attack कर सकता था तो यह recently wordpress.org में से इसे remove कर दिया गया है अगर आप इसे use करते है तो आपकी व्याफेट में से remove नहीं होगा तो इसी reason से यहाँ पे मेंने वीडियो बनाए है कि अगर आप इस त्वी plugin में से एक भी plugin यूज़ करते हो तो immediately आप इसे delete कर दिये तो आपकी website के लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा रहेगा और यहाँ आपकी website safe रहेगी इसके बद यहाँ पर मैं यहाँ पर जो मेरी मेन website है weboom.com इसमें यहाँ पर मैं कौन-कौन से plugin यूज़ करता हूँ वह आपको यहाँ पर में देखा तो देखे यहाँ पर आपको देखा रहेगा मैंने डेश्पेट ओपन कर दिया है इसके बाद यहाँ पर मैं चाहँ प्लग इन और यहाँ प्लग इ यहाँ पर एश्टी यह आपको यहाँ पर बहुत ही जान रखना है कि आप कौन-कौन से यूज़ करता हो दो मेन आपको पहले पता है यह 3 प्लग में आप कोई भी प्लग इन यूज़ करता है तो आप इसे इमेडिटली डिलेट कर दीजे क्या आपकी website यहाँ पर हैक हो सकत साथ किसी भी प्रकार की यहाँ पर गलत दू एक्टिवेटी ना हो तो बस आसका वडियो मरह यहीं तक था था थांक्चो प्रोशिंदेश वडियो